नमस्कार, डॉक्टर सुधांशो त्रिवेदी, मेंबर और पार्लिमेंट, नाशनल स्पोक्स पर्सन और हमारे बहुत ही सीनेर लीडर आज एक बहुत ही एहम मुद्दे को लेके आए हैं, यह बहुत ही देश में आज इसको लेके बहुत चर्चा हो रही है, उसको डिटेल में आप लोग की बीच में रखेंगे, डॉक्टर त्रिवेदी. और वो इतना निम्न इस्तरी और भर्सना योग ये बयान है, कि उसकी जितनी निंदा की जाए कम है, उन्होंने ये कहा, कृष्टी राम जन भूमी का शुद्धी करण कराने की आवशक्ता है, महत्पून बात ये है, कि ये बयान उनका ठीक महामहिम राष्ट्रपती पूचना चाता हूँ, कि आप इस प्रकार से देश की प्रथम नागरिक और समस्त शुदूर ट्राइब समाज, आदिवासी समाज का इतना घोर अपमान करने पर क्यों आमादा है, ये सीधा सीधा भारत के सी और स्टी समाज का घंगोर अपमान है और कॉंग्रेस के मन के अंदर का जो द्वेश भाव है, जो असली भाव है, वो उभर कर क्रमशा सामने आ रहा है, और ये बात मैं इसलिए भी कह रहा हूँ, मैं कॉंग्रेस को याद दिला देना चाहता हूँ, कि उन्होंने फिर ये कहा, धर्माचारियों और शंक्राचारियों को लेकर, तो कॉंग्रेस को याद दिला देना चाहता हूँ, जब शीराम जन्भूमी आंदोलन की शुरुआत हुई तो 1989 के प्रयाक के महाकुम्ब में धर्म संसद हुई थी, और देश के सभी धर्माचारियों ने एक स्वर में का समर्थन किया था, कॉंग्रेस तब भी इसके विरोध में थी, नव नमबन 1989 को शीराम जन्भूमी का शिलान्यास हुआ, तो जो चार इटे रखी जाती हैं, उससे पहली इट बिहार के कामेश्वर चौपाल जी के द्वारा रखी गई थी, जो आपके हिसाब से तथा कथि निमने जाती के थे, अनुसूची जाती के थे, हम तो किसी को उचा और नीचा नहीं मानते, तब भी कॉंग्रेस ने विरोध किया, दो हजार उन्नीस में जब जज्जमेंट आया, तब भी कॉंग्रेस ने विरोध किया, जब दो हजार चौबिस में इसी वर्ष, 22 जन्वरी को श्री राम जन भूमिका उद्गाटन हुआ प्रधान मंत्री श्री नरिंद्र मोदीद उसमें मुख्य भूमिका में थे जो स्वैम OBC समाज से आते हैं तो उसका भी विरोध किया और आज जब देश की महामहिम राष्ट्रपती जो शिदूर्ट्राइप समाज से आती हैं आ S.C.S.T. और OBC समाज के दिए जो अस्री में हिकारत है उसे सामने लाना है अब आप ये बताएए कि मात्र मैं ये भी बताना चाहता हूं जो आज बहुत धर्म की बात करते हैं यदि हमारे विचार परिवार के लोग नहीं होते तो अनुसूचित जन जाथि का पूरा समाज को आप लोगों ने तो कनवर्जन की ताक्तों के हाथ में छोड़ दिया था आज उनका स्वाभिमान उनकी संस्कृती की रक्षा करने के लिए भारती जनता पार्टी और विचार परिवार के संग्ठों ने महत्पुन भमिका ने बाई है और ये बयान अचानक नहीं आया है कुछ दिन पहले इंडी कडवंदन के एक प्रमुख ने था समाजवादी पार्टी के बहुत वरिष्ट ने था राम गोपाल लियादव जी ने बेकार शब्द का प्रयोग किया तो फिर इनके सास समंदर पार बैटे हुए गुरू जी ने डेमोक्रेसी पे संकट आया हुआ है राममंदिर और रामनौमी की वज़े से यह शब्द प्रयोग किया और अब नाना पठोले ने राममंदिर के शुद्धी करण की बात की यानि यह कोई एक अलग बयान नहीं है जिसे निजी बयान कहके वो दरकिनार कर सकें यह वास्विक्ता में एक सोची समझी व्यवस् नाना पठोले राममंदिर के अपमान की बात करते हैं यह एक तरफ पाकिस्तान का सम्मान और एक तरफ है राममंदिर का अपमान और उसके साथ साथ अनुसूचित जन जाती समाज का अपमान और जब यह बहुत उसकी बात करते हैं तो मैं यह भी बताना चाहता हूंगा ने रामचरित मानस में बहुत इस्पष्ट कहा है कि जात पात कुल धर्म बढ़ाई धन बल परिजन गुण चतुराई इन दस चीजों से नहीं मिलता तो आपकी उंचाई की अहंकार और चतुराई इससे नहीं मिलने वाले उन्होंने बहुत साफ कहा है वो शवरी माता से कहते हैं कहे रगुपति सुन भामी निबाता यानि है देवी एक ही बात कह रहा हूं मान हूं एक भगत करनाता और कॉंग्रेस के अंदर भक्त नहीं है इसी कारण से उनके मन की जो हिकारत है भारती संस्कृति और शीराम मंदिर के पृति वो निरंतर उभर कर सामने आ रही है हम उसे सह लेते हैं परन्तु आप जब समाज की सबसे पिछली सीड़ी पर खड़े हुए वर्ग का इतना बड़ा प्मान करते हैं जिसे मोदी जी ने देश के सर्वोच पद पर बैठाने का कारिक किया है तो दिल में पीड़ा होती है और जब आप राम मंदिर और भारती सं स्कृति के प्रती इस प्रकार की भाषा का प्रयोग करते हैं तो निश्यत रूप से मन में आक्रोश उत्पन होता है और पुना इससे बात साबित हो जाती है कि अधिक कॉंग्रेस के गड़बंदन सयोगियों ने इरेडिकेशन और सरातन धर्म अर्थात हिंदू धर्म के सम मुगल नाश की कॉंफरेंस की थी तो वह कॉंफरेंस सिर्फ बातों तक नहीं सीमित है वो उनके कर्मों में भी दिखाई पड़ रही है धन्यवाद कि इससे कुछ रहे मुझे याद रखना चाहिए कि उनके सबसे बड़े नेता उनके लिए परमादरणी वंदनी राहूल गांदी जी जो अपने बयानों के कारण बहुत दिंदनी हो गए हैं अरे भाई उनको उनके पर जो महर्मान सीमा पार के भाईजान है फवाज चोधरी जोनों ने राहू राहूल साहब और जाने क्या क्या बोला है उन्होंने पाकिस्तान की नैशनल एसेंबली में खड़े हो के बोला था बतौर मिनिस्टर आफ इम्रान खान गवर्मेंट कि हमने पुलवामा तक घुस के मारा है तो रेवंद रेड़ी जी जानकारी नहीं है या इतनी महबत है कि राहूल गांधी के लिए साहब कहने वाले पाकिस्तानी मंत्री के कहने के बाद भी आपको दिखाई नहीं पढ़ ला है सुना इन पढ़ ला है तो सोते व्यक्ति को जगा कर दिखाया जा सकता है और जागा हुआ जो आँखों से बीन न देखना चाहे उसे दिखाया नहीं कोई रिलेटेड क्वेश्चन है हाँ पर मैं बताएं है कि देखिए केजरिवाल जी आज बाहर आए है और देखिए किस कदर जश्ण मनाया जा रहा है इसमें मैं कहना चाहूंगा कि केजरिवाल जी जैसे लुटियन जोन में कुछ एलीट क्लब होते हैं वैसे भारती राजनीत में कुछ एलीट क्लब है हम लोग अभी बच्पन में सुनते थे कोई वेक्ति विदेश से लोट के आ केजरिवाल जी अब जेल रिटर्न चीफ मिनिस्टर्स के एलीट क्लब में शामिल हो गए हैं यह वो क्लब है जो बहुत पुरानी सदस्ता जिनलोन ली है 1997 में लालु प्रसाद यादव जी इस क्लब के सदस्य बने 1996 में तमिलनाडु की मुख्यमंत्री जैलेलिता जी इस क्लब की सदस्य बनी फिर संद 2000 में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री करणा निदी जी जेल रिटर्न क्लब के सदस्य बने फिर 2006 में जारकंड के मुख्यमंत्र शिवु सोरे JENN जी जेल रिटन कलब के सदस्रे से बनें फिर 2008 में मधु कोड़ा जी जेल रिटन कलब के सदस्रे से आघ्ञार्णी पार्टी के लोग कि तो मुझे लगता है कि अन्ना को अपना गुरू मानने के बाद लालू यादव जी को अपना गुरू मानने का जो उन्होंने दिखाया था रामनीला मैदान में तो उसका पूरा प्रभाव उनके उपर नजर आ रहा है तो जेल से आने पर और वो भी केवल चौट टर्म में विशेश परिसितियों में जैसा दिया गया है उसके बाद जो उनकी एक खुशी दिखाई पड़ रही है तो मतलब लगता खुशी मिली इतनी जो मन में ना समाए पलक बंद करनो कहीं छलक ही न जाए तो इस इंडी कड़ बंदन के लिए मैं एक बात कहना चाहूंगा देखे कितनी मज़ेदार बात यह जो दहार दहार के कहते थे शीला दिख्षिजी को जेल में डाल देंगे जो चिंहार चिंहार के कहते थे सुनिया गांधी जी को जेल में डाल देंगे तिहाड में जाकर उनके सुर्क ऐसे बदल गए कि वो आकर इन्हीं के आगे नतमस्तक हो गए और क्यों अब उनके बीच में कोई दरार नहीं है क्योंकि उस पर मोदी विरोत का इश्तेहार चिपक गया है तो मैं इस इंडी गढ़बंदन के लिए केजरीवाल जी के बाहर आने पर कि उनके जश्न को नजर करते हुए दो लाइन कहना चाहूंगा कि इस गढ़बंदन में अब किसी को नहीं दिखती कोई दरार चुँकि हर दीवार पर चिपके हैं मोदी विरोत के इश्तेहार और इस सिरे से उस सिरे तक सब शरीके जर्म है कोई तो जमानत पर रहा है और कोई है फरार कि एक बार पुर्ण आपना प्रश्ण बता देंगे अगर बिहार में उनकी पार्टी कुल कितनी सीट लड़ रही है मैं एक जमाने में जब वो लोग साथ साथ थे तब अगर आप याद करिये कि सुनिया गांदी जी को लालू प्रसाद यादों से पहले भाशन देना पड़ा था बिहार में ही आपको याद होगा तो मुझे लगता है कि बिहार की जंता राजनेतिक दृष्टी से बहुत जागरूख है और वो चालिस सीटों की बात कर रहे हैं पिछली बार हमने शांदार सफलता हासिल की थी और इस बार भी हम बिहार में शांदार सफलता हासिल करेंगे इस बारे माश्वस्त रही है देखे अभी अभी एक जानकारी यह भी लगी है कि कॉंग्रेस की नियायात्रा में महत्वण भुमिका निभाने वाले उनके बिहार के एक नेता और बिहार के उपाद जक्ष रहे श्री विनोस शर्मा जी ने जो प्रवक्ता भी रहे उन्होंने इस्तीफा दे दिया है बता वूचे खड़गे जी बिहार और बिहार में एक और चमतकार हो गया और अभी तक जो जानकारी लगी है उन्होंने पुनाय हैे कहा है कि यह जो टुक्डे टुक्डे गैंग को समर्थन करने की बात कॉंग्रेस पार्टी करती है उसी के कारण उनके मंद में यह बात आई है कि मुझे लगता है पीजी दन्वम जी जैसे वरिष्ट नेता को इस बात से पिध्यान रखना चाहिए कि सीधे सीधे जूट नहीं बोलना चाहिए कि एस सी को रिजर्वेशन डॉक्टर अंबेडकर के प्रयास से मिला था और उसके एक हिस्से की शुरुवात महात्मा गांधी के साथ हुए पूना पैक्ट के बाद 1937 में ब्रिटिश टाइम में हो गई थी ओबीसी के रिजर्वेशन के लिए 53 में बने काका कालेलकर कमिशन की रिपोर्ट नहरुजी ने कभी नहीं लागू की 1977 तक इंद्रा जी की सरकार रही कभी नहीं लागू हुई फिर मंडल कमिशन बना 1978 में जब तक रिपोर्ट आई असी में फिर इंद्रा जी की सरकार आ गई सिब्बल जी जो बाद में चार्डी मिनिस्टर बने उन्होंने ओपेंली इसका विरोत किया था और फैक्ट यह है कि SCST OBC का आरक्षन कश्मीर में उन्होंने नहीं दिया इस आधार पर की वो मुस्लिम डॉमिनेटेड है और AMU जामिया मिलिया से उन्होंने ले लिया तो यह बिलकुल फैक्ट्वली रॉंग है और OBC कमिशन को समवैदानिक दरजा नहीं लेने दिया और आज की हकीकत यह मतलब मैं आजादी के समय से और दोहजार चौबिस कि उनकी करनाटक की सरकार कह रही है कि पूरे मुसलमानों को OBC आरक्षन में शामिल कर लेना चाहिए तो मेर मैं उनके लिए सुलब संग्यान के लिए बता भी दूँ अगर उन्हें ना ध्यान हो तो 6 दिसंबर 1990 को भारत की संसत के पटल पर राजीव गांधी जी का फ्लोर अद्धा हाउस पे मंडल की रिपोर्ट को विरोध करते हुए पूरा बयान है उन्होंने कहा कॉंग्रेस पा पाथ पर मौर लगेगी हाथ पर तो कर्पिया चिदर्मर में जाके पढ़ रहें नहीं तो करोनों लोग जाके नेट पे जाके उसे पढ़ सकते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा राहूल गांदी के शब्दों में कि कानूनी और विदिक मुद्दों के उपर नियाले ने किन बिंदों को ध्यान में रखकर उनको ये बेल दी है या इसको टेक्निकली पैरोल कहेंगे और किन किन शर्तों के तहद दी है वो शर्ते भी बड़ी गंभीर हैं कि वो मुख्यमंत्री हैं वर मुख्यमंत्री कारे ले नहीं जा सकते मुख्यमंत्री हैं कोई फाइल नहीं साइन कर सकते मुख्यमंत्री हैं प्रशासनिक इस्तर पे कोई आदेश और इवन इस विशेश सम्मंदित बयान नहीं जारी कर सक तो वो नियाले का विशेशा दिकार है परन्तु ऐसा पहली बार नहीं हुआ है देश में दर्जनों नेता जो जेल जा चुके हैं उसी स्रेणी में केजरीवाल जी भी शामिल हो गए हैं और मैंने कई मुख्यमंत्रियों को तो नाम गिनाये थे और उससे पहले भी 2010 में पित हो गए हैं नई राजनीती नए स्वरूप में पुरानी बोतल में कैसे प्रविष्ट कर जाती है ये राहुल गांधी सौरी ये केजरीवाल जी के चरित्र में राहुल गांधी जी की संगति में आने के बाद बहुत साब दिखाई पड़ता है कि देश की सबसे पुरान और बहुत सारे चैलेंजे राहुल गांधी जी को भी किये गए हैं डिबेट करने के लिए तो उसके बाद आज मैं पूछना चाहता हूं राहुल गांधी जी किस हैसियस से पूछ रहे हैं कॉंग्रेस के अध्यक्ष हैं नेता प्रतिपक्ष हैं या इंडिकट बंदन के चे तो गांधी जी है जो सिर्फ एक सांसथ है एक सांसर यात्रा निकालता है और नेता पृतिपक्ष दोनों सद्र ओंपेछे पीछे खड़े हो जाते हैं तो मुझे लगता है राहुल गांधी जी की बहस करने और किसी भी विशे के ऊपर जानकारी कितनी इस इस्तर की है कि बहस की जा सके ये भली बात समझा जा सकता है मैं उधारण के लिए बोलना चाहता हूँ अभी वो कुछ दिन पहले नहीं बोले थे परसो नर्सों कि वो आयाइटी में वो लोग बैठे रहते हैं अपर कास्ट है इसलिए फलां कास्ट को कम मिलता है अगर यह फलां कास्ट बैठ जाएगी तो उसके वो क्वेश्चन पूछे कि तो नंबर होंगे उनसे पूछो भाई तुमारे पिता जी के दादा जी ने पांच आयटी बनाई थी एक जर्मनी के सहयोग से एक ब्रिटन के सहयोग से एक अमेरिका के सहयोग से एक रशिया के सहय में दोलिये मैं बता रहा हूं हम लोने अपने जमाने में पढ़ा तो फिजिक में अमेरिकन राइटर चौ alan डे जो जो अमेठी में नामांकर लिख के देने को तैयार नहुए वो कह रहे हैं कि पूरे देश में सरकार बनवा देंगे इसी लिए फिनॉमिना दाइनेम इस राहूल गांदी